हलो बच्चो आज हम रोटी नामा का फुलास पढ़ेंगे उस से पहले क्लास में हम रोटी नामा नजम पढ़े थे और आज हम उसका फुलास पढ़ेंगे शायर इस नजब में रोटी के सरापे को बयान किया है कि रोटी का पेड़ा बर्फी और मोती चूर के मानिंद है और रोटी पेट की आग को बुजाती है रोटी हर एक जगा नज़र आती है फखीर भी चान और सूरच को भूग की शिद्दत की वज़े से रोटी तसवर करता है आदमी जब भूगा होता है तो उसके दिल में मेले या बाग चमन की सायर की भी खायश पैदा नहीं होती रोटी भूग के वक्त अल्ला की याद दिलाती है रोटी से हमारा तालो जब से दुनिया बनिये तब से है रुखी सूखी रोटी भी हमारे लिए शहत के मानिद है रोटी कैसी भी हो रोटी ही होती है चाहे वो पतली हो या मोटी यहू की हो या जवार हमको रोटी खुश करती है बच्चो ये रोटी नमा का खुदासा हुआ आपका हुवग यही है कि आप इसको अच्छा से पढ़ेंगे और लिखेंगे भी